जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ साल 2024 में Papmochani ekadashi जो व्रत है वो कब किया जाएगा, किस दिन किया जाएगा, शुभ मुहूर्त, पूजा विधि, महत्व जो है वो क्या रहने वाला है। आज के वीडियो में आप सबको संपूर्ण जानकारी जो है वो देने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हिंदू धर्म में वैसे तो सभी तिथियां महत्वपूर्ण मानी जाती हैं, लेकिन एकादशी तिथि का विशेष महत्व माना गया है। प्रत्येक महीने में दो एकादशी तिथि जो है वो आती हैं, एक शुक्ल पक्ष में और एक कृष्ण पक्ष में। इस तरह से पूरे वर्ष में 24 एकादशी तिथि पड़ती हैं और जब मलमास या खरमास लगता है तो 26 एकादशियां जो है वो पड़ जाती हैं। प्रत्येक एकादशी भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित होती है। इस दिन पूरे विधि विधान से भगवान श्री हरि विष्णु की आराधना की जाती है। माह और तिथि के आधार पर प्रत्येक एकादशी का अलग-अलग महत्व बताया गया है। ऐसी मान्यता है कि एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा अर्चना करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है और पापों से मुक्ति मिलती है। तो साल 2024 में जो Papmochani ekadashi व्रत है वो कब किया जाएगा? तो साल 2024 में 5 अप्रैल को दिन शुक्रवार को साल 2024 में Papmochani ekadashi व्रत जो है वो किया जाएगा। बात करूं एकादशी तिथि की कि जो एकादशी तिथि है वो कब से प्रारंभ हो रही है, तो 4 अप्रैल को शाम को चार बज के चौदह मिनट पर जो एकादशी तिथि है वो प्रारंभ हो रही है और इसका जो समापन है वो अगले दिन मतलब 5 अप्रैल को दोपहर एक बज के अट्ठाईस मिनट पर जो है इसकी समाप्ति है वो हो रही है। ऐसे में जो Papmochani ekadashi व्रत है वो 5 अप्रैल को दिन शुक्रवार को पूरी विधिवत तरीके से मनाया जाए। साथ ही साथ अगर मैं पारण का समय बता दूं, क्योंकि द्वादशी तिथि में इसका पारण भी करना चाहिए। एकादशी तिथि जितना महत्वपूर्ण है व्रत करना, उतना ही महत्वपूर्ण है इस व्रत का पारण करना। पारण का समय जो है वो क्या रहने वाला है, तो पारण का जो समय है वो 6 अप्रैल को सुबह पाँच बज के अट्ठावन मिनट से आठ बजकर सत्ताईस मिनट का जो समय है वो सबसे ज़्यादा शुभ है। इस बीच आप इस व्रत का पारण कर सकती हैं। द्वादशी तिथि में अगर एकादशी व्रत का पारण ना किया जाए तो व्रत पूर्ण नहीं माना जाता है, इसलिए द्वादशी तिथि में व्रत का पारण जो है वो अवश्य रूप से करना चाहिए। जो एकादशी व्रत है उसका पारण का समय जो है वो भी आप सबको पता चल गया। अब आइए महत्व के बारे में एक नज़र डाल लेते हैं। तो इसको करने से मतलब Papmochani ekadashi व्रत करने से श्रीमन नारायण की कृपा जो है वो आपके ऊपर बरसती है। और पद्म पुराण में ऐसा वर्णन किया गया है कि एकादशी भगवान श्री हरि विष्णु का ही स्वरूप माना गया है। माना जाता है कि इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु की विधिवत पूजा अर्चना करने से व्यक्ति के समस्त पापों से मुक्ति मिल जाती है। इसीलिए जो Papmochani ekadashi व्रत है वो करने का विधान बताया गया है। पूजा विधि के बारे में अगर एक नज़र डालूं तो इस दिन प्रातःकाल सुबह उठ के स्नान ध्यान करके पीले वस्त्र धारण करना चाहिए, व्रत का संकल्प लेना चाहिए। इसके बाद घर के मंदिर में एक वेदी बनाना चाहिए। 7 तरह का अनाज जैसे उड़द, मूंग, गेहूं, चना, जौ, बाजरा जो है वो रखना चाहिए। चावल इस दिन ना रखें, चावल की जगह पर इस दिन जो तिल है वो रख सकते हैं, क्योंकि एकादशी तिथि में चावल का विधान नहीं बताया गया, चावल पूर्णतया निषेध बताया गया है। साथ ही साथ जो चावल है वो जो भी व्रती हैं उनको तो खाना ही नहीं है, जो व्रती नहीं है उनको भी इस दिन व्रत का सेव, जो चावल का सेवन है वो नहीं करना चाहिए। इस बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए। अब एक जो वेदी बनाई है उसके ऊपर कलश की स्थापना करना चाहिए, आम या अशोक के 5 पत्ते लगाना चाहिए और भगवान श्री हरि विष्णु की मूर्ति स्थापित करने के बाद पीले फूल, ऋतुफल, तुलसी दल, भोग प्रसाद जो है वो चढ़ाना चाहिए। और जो Papmochani ekadashi व्रत की कथा है वो भी सुननी चाहिए, आरती करना चाहिए। इसके बाद फलाहार जो है वो ग्रहण करना चाहिए। रात्रि में सोना नहीं चाहिए, भजन कीर्तन करना चाहिए, जागरण करना चाहिए। अगले दिन ब्राह्मण और जो गरीब है उनको भोजन करवाना चाहिए, दान दक्षिणा देना चाहिए और इसके बाद व्रत का पारण करना चाहिए। पारण का जो समय है वो मैंने आप सबको बता दिया है। तो एकादशी व्रत जो है Papmochani ekadashi व्रत साल 2024 में 5 अप्रैल को दिन शुक्रवार को रखी जा रही है। आप सब लोग अगर रखना चाहते हैं तो इस व्रत को जरूर कीजिए, क्योंकि एकादशी मात्र एक ऐसा व्रत है जिसको ना करने से दोष लगता है। एकादशी जो तिथि है या एकादशी जो व्रत है वो संपूर्ण व्यक्तियों को रखना चाहिए, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, सबको इस व्रत को करना चाहिए, ऐसा विधान बताया गया है। तो एकादशी तिथि जो है वो मैंने बता दी कि कब से प्रारंभ हो रही है, कब रखा जाएगा, पारण का समय, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में मैंने आप सबको दे दी है। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।